हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको Canterbury Magician women versus Wellington Blaze women के बीच में यहाँ पर New Zealand women domestic ODI cup से जो आपको पहला मैच खिलाया था दिखेगा। इस मैच के बारे में गाइस आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फुल प्रीव्यू गाइस आपको इस मैच का इस वीडियो में जानने को मिलेगा। दोनों टीम का हम स्क्वाड डिस्कस करने वाले हैं, साथ में हम लास्ट सीजन का स्टैट्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। सब कुछ गाइस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, आप वीडियो में बने रहें। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। और गाइस फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइस आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल जिसमें ऑलरेडी 3500 से ज़्यादा लोग ज्वाइन है वो चैनल आपको मिल जाएगा, आपको उसमें सिंपली ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। ये मैच लेट नाइट 3 बजे होगा, मैं आपके लिए हाजिर रहूँगा फाइनल टीम अपडेट के लिए, ठीक है। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन करिएगा, ठीक है। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ, इस मैच के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्क्वाड के रिलेटेड अपडेट दे दूँ तो यहाँ पर गाइज वेलिंगटन ब्लेज वुमेन ने अपना स्क्वाड ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है, लेकिन सेंटरबरी वुमेन का मुझे स्क्वाड कहीं भी नहीं मिला है, ठीक है। मैंने बहुत रिसर्च किया गाइज लेकिन फिर भी मुझे नहीं मिला है, ठीक है। तो अगर बाई चांस मुझे मिलता है तो मैं आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो अभी हम सबसे पहले वेलिंगटन ब्लेज वुमेन का स्क्वाड देख लेते हैं। तो ये गाइज वेलिंगटन ब्लेज वुमेन का स्क्वाड है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लेह कास्परेक है इनकी, इनके स्क्वाड में, मैकफैडन है, न्यूटन है, Manika Singh, Plimer, Caitlin King, Rebecca Burns, D Doughty, Kate Chandler, Olivia Boivin, Zara Jetly और निकोल बार्ट, ठीक है। यही प्लेयर है इनके स्क्वाड में जो कि इस मैच में खेलने वाली है। इन्हीं में से आपको प्लेयर खेलती दिखेगी गाइस, ठीक है। इससे बाहर से और कोई भी वेलिंगटन टीम में नहीं खेलने वाला है, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। काफ़ी बड़ी बड़ी player Sophie Devine, Amelia Kerr, ये सब नहीं खेलने वाली है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। अब चलिए यहाँ पर हम स्टैट्स पर आते हैं। तो ये आपके सामने गाइज यहाँ पर वेलिंगटन ब्लेज वुमेन के कुछ प्लेयर्स के लास्ट सीजन के स्टैट्स है जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा था, ठीक है। यहाँ पर अगर रन्स में देखेंगे तो मैकफेडिन इनकी टॉप रन स्कोरर रही थी, 6 मैच में 200 रन इन्होंने किए थे, 40 के बहुत अच्छे एवरेज के साथ, ठीक है। तो बहुत अच्छा खेली थी। बाकी रेबिका बर्न्स ने 6 मैच में 102 रन किए थे 17 के एवरेज के साथ। प्लीमर ने 5 मैच में पंचानवे चौबीस के एवरेज के साथ। कास्परेक ने 5 मैच में चौरासी अट्ठाईस के एवरेज के साथ और न्यूटन ने 6 मैच में 70 रन किए थे 14 के एवरेज के साथ, ठीक है। बाकी विकेट्स में देखेंगे तो यहाँ पर अगेन कास्परे का नाम आ रहा है, 5 मैच में 10 विकेट, ठीक है।
जारा जेटली पाँच मैच में नौ विकेट, मनिका सिंह छः मैच में पाँच विकेट, केट चैंडलर दो मैच में तीन विकेट, डाउटी तीन मैच में तीन विकेट और कैटलिन किंग छः मैच में तीन विकेट, ठीक है। तो ये गाइस मैंने आपको यहाँ पर वेलिंगटन ब्लेज के जो प्लेयर्स के स्टैट्स अवेलेबल थे लास्ट सीजन के, वो मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिए हैं। एक बार मैं आपको इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बता देता हूँ, ठीक है। तो इस टीम की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी इनकी ऑलराउंडर लेह कास्परे, ठीक है। इनके अलावा Jess Mac McFadyen wicket keeper batter जो कि लास्ट सीजन भी काफ़ी अच्छा खेली थी, अभी मैंने स्टैट्स दिखाया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। न्यूटन भले अच्छा नहीं गया हो लास्ट सीजन, लेकिन अच्छी प्लेयर है, एक्सपीरियंस है, ठीक है। बाकी मनेका सिंह अच्छी बॉलिंग ऑलराउंडर है, अच्छा कर सकती है। रेबिका बर्न्स डिसेंट बैटर है, ओपनिंग बैटर, ठीक है। बाकी उसके अलावा जारा जेटली बॉलिंग से इंपॉर्टेंट, लास्ट सीजन काफ़ी अच्छी बॉलिंग की थी, विकेटें इन्होंने निकाली थी, ठीक है। उसके अलावा गाइस जॉर्जिया प्लीमर भी अच्छी है, ठीक है। तो ये कुछ इनकी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं गाइस, आप इनका ध्यान रखिएगा। अब हम दूसरी टीम सेंटरबरी मैजिशियन वुमेन पर आते हैं। तो इनका गाइस स्क्वाड नहीं आया है तो डायरेक्ट हम इनका स्टैट्स ही डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले रन्स में देखेंगे तो केट एंडरसन जो कि last season Northern Brave women के लिए खेली थी, लेकिन इस सीजन इस टीम से खेलने वाली है, ये बहुत अच्छा खेली थी। आठ मैच इसमें इन्होंने तीन सौ छह रन किए थे, इक्यावन के कमाल के एवरेज के साथ। Next Abigail Gerken, young player, opening पर आपको दिख सकती है, आठ मैच में दो सौ उनचास रन इन्होंने किए थे, इकतालीस के कमाल के एवरेज के साथ। फिर जैसिंटा सैवेज आठ मैच में एक सौ तैंतीस बाईस के एवरेज के साथ। क्रिस्टीन एसन आठ मैच में पचासी पच्चीस के एवरेज के साथ। नेटली कॉक्स चार मैच में साठ पंद्रह के एवरेज के साथ। जॉर्डी डीन चार मैच में पचपन सत्ताईस के एवरेज के साथ। फ्रांसिस मैके तीन मैच में उनचास सोलह के एवरेज के साथ। लिया तहुहू दो मैच में छियालीस तेईस के एवरेज के साथ, ठीक है। बाकी विकेट्स में देखेंगे तो यहाँ पर भी सैवेज का नाम है, आठ मैच में आठ विकेट, एसम्यूसन आठ मैच में सात विकेट, सिमंस आठ मैच में पांच विकेट, जॉर्डी डेन चार मैच में चार विकेट, फ्रैंकेस माके तीन मैच में तीन विकेट और केट एंडरसन आठ मैच में दो विकेट, ठीक है। तो इस टीम की तरफ से गाइस जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनकी कैप्टन फ्रांसिस माके, ठीक है। इनके अलावा केट एंडरसन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Gerken important, Jacinta Savage as allrounder important, ठीक है। उसके अलावा guys Lea Tahuhu as a bowling allrounder important, ठीक है। उसके अलावा सारा एसम्यूसन काफ़ी अच्छी लेग स्पिनर है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। Georgie Dann as allrounder important. तो ये गाइज इस टीम की कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, आप इनका स्पेशल ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी स्टैट्स डेटा मुझे मिला मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिया है। यहाँ पर मुझे पता है वेलिंगटन ब्लेज में कुछ यंग प्लेयर्स हैं, जैसे कि गाइज यहाँ पर बॉयवेन हो गई, ठीक है, इनका स्टैट्स मुझे ज़्यादा नहीं मिला इसलिए मैंने आपको नहीं बताया। साथ में बर्ड का भी स्टैट्स मुझे नहीं मिला है, बाई चांस अगर मिलता है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर आपके साथ शेयर कर दूंगा, लेकिन अभी तक जितना मुझे स्टैट्स मिला मैंने आपके साथ शेयर कर दिया गाइस। तो होपफुली आपको यहाँ पर स्टैट्स पसंद आया होगा। तो अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर कर दे वीडियो को, साथ में अपने दोस्तों के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
और एक और इंपॉर्टेंट बात गाइस, टेलीग्राम चैनल पर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, किसी प्लेयर का स्टैट्स मुझे मिलेगा तो मैं वहां पर आपके साथ शेयर कर दूंगा और साथ में फाइनल टीम अपडेट तो आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात का, टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, यहाँ पर आपको ज़्यादा नहीं सोचना है। जे मैकफेडन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है जो कि आपको ओपनिंग पर मिलेगी और काफ़ी अच्छी प्लेयर भी है, लास्ट सीजन भी काफ़ी अच्छा खेली थी, तो आप सिंपली इनके साथ जाइए। यहाँ पर जो दू-, दूसरी टीम है सेंटरबरी वुमेन की, उनकी तरफ से एल हक्स खेल सकती है, लेकिन वो काफ़ी नीचे खेलती है गाइज, तो मैं इनको ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादा मत सोचिएगा, सिंपली मैकफेडन के साथ जाइएगा, ठीक है। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहां पर मैडी ग्रीन नहीं खेलेगी, सिलेक्शन भले ही हाई है लेकिन स्क्वाड में नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहां पर आपके लिए नंबर वन चॉइस रहनी चाहिए केट एंडरसन, जो कि आपको कुछ बॉलिंग भी करके दे सकती है और साथ में ओपनिंग पर आपको दिखेगी, बहुत अच्छी प्लेयर है, लास्ट सीजन आपने देखा बहुत तगड़ा खेली थी, ठीक है। बाकी रेबिका बंस डिसेंट बैटर है, ओपनिंग पर आपको मिलेगी। प्लीमर ठीक है, बाई चांस ये भी ओपनिंग ही कर सकती है, ठीक है। नीचे से अगर देखेंगे गाइस तो न्यूटन काफ़ी एक्सपीरियंस रखती है, तो मैं इनको टीम में ले रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है। भले ही लास्ट सीजन परफॉर्मेंस अच्छा ना आया हो लेकिन मैं टीम में रख रहा हूँ गाइस। बाकी नेशन डिसेंट खेली थी लास्ट सीजन, ठीक है, आप इनको कंसीडर कर सकती हैं, डिफरेंशियल बनेगी आपके लिए, ठीक है। गर्कन बहुत अच्छी प्लेयर है, गेम चेंजर है आपके लिए, सिलेक्शन पर मत जाइए गाइस, एक परसेंट ही सिलेक्शन है, लेकिन लास्ट सीजन कितना अच्छा खेली थी अभी आपने स्टैट्स देखा, ओपनिंग ये कर सकती है, ठीक है, तो मैं इनके साथ जरूर जाऊंगा। बाकी केट चैंडलर बॉलर है, ठीक है, खेलती है, ग्रैंड लीग टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी उसके अलावा एक ने, नेशन ठीक है जो कि आपके लिए डिफरेंशियल है, और ज़्यादा मैं यहाँ पर एक कॉक्स भी है, ठीक है, ये भी डिसेंट है, ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, ठीक है। स्मॉल लीग में एक रेबिका बंस आपके लिए अच्छी रह सकती है, आप उनको ले सकते हैं, ठीक है। बाकी प्लीमर आपके लिए डिफरेंशियल है, आप ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग टीम में जरूर, ठीक है। स्मॉल लीग में मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहां पर डेवाइन एमिलिया कर ऑलरेडी बता चुका हूं नहीं खेलने वाली है, दोनों यहां पर बिग बैश लीग में खेल रही है, तो दोनों को मत लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स हैं वो है कास्परेक, मैके, सैवेज, ठीक है, और डेन। तो मैं चारों ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में लेकर जा रहा हूँ, चारों मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रह सकती है, चारों आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकती है, तो मैं चारों के साथ हूँ, ठीक है। चार में से तीन प्लेयर कास्परेक, मैके, सैवेज, ये तीनों तो आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट रहनी चाहिए। बाकी जो चौथी प्लेयर है जॉर्डी डेन, ये भी अच्छी है गाइस, लेकिन ये तीनों तो मस्ट है। जॉर्डी डेन को आप चाहें तो ड्रॉप भी कर सकते हैं और एक्स्ट्रा बैटर या फिर बॉलर भी ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं जॉर्डी डेन को लेकर जा रहा हूँ, लास्ट सीजन परफॉर्मेंस इनका डिसेंट था, ठीक है। उसके अलावा कास्परेक, मैके, सैवेज, इन तीनों को तो गाइस आप बिल्कुल भी टीम में ड्रॉप मत करिएगा। अगर आप ग्रैंड लीग की ग्यारह टीम बना रहे हैं तो ग्यारहों टीम में आपकी ये रहनी चाहिए तीनों ऑलराउंडर्स, ठीक है। इतनी कमाल की प्लेयर हैं, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेगी लिया तहुहू, जो कि आपको कुछ रन्स भी करके दे सकती है, साथ में बहुत अच्छी बॉलिंग कराती है, स्विंग बॉलिंग। आपको पता ही है गाइस, न्यूजीलैंड के लिए भी आपने इनको काफ़ी खेलते देखा होगा, अलग अलग टी ट्वेंटी लीग्स में भी आपने इनको खेलते देखा होगा, ठीक है। तो आप इनको ले सकते हैं।
बाकी यहाँ पर अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट तो गैबी सुलेवन है, कुछ खास लास्ट सीजन उतना परफॉर्मेंस इनका नहीं आया था, तो मैं अभी नहीं ले रहा हूँ इनको टीम में, ठीक है। उसके अलावा एस म्यूसन अच्छी लेग स्पिनर, लास्ट सीजन विकेटें निकाली थी, आपके लिए अच्छी पिक बन सकती है। यहाँ पर जेस्कर अच्छी है लेकिन नहीं खेलने वाली है। मनिका सिंह कुछ रन्स कर सकती है, विकेटें लेना जानती है, आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल है। जारा जेटली लास्ट सीजन बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी, आपने देखा अभी स्टैट्स, मस्ट पिक है आपके लिए, मैं टीम में ले रहा हूँ। डाउटी अगर खेलती है तो ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, अच्छी यहाँ पर स्पिनर है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। जेसिका सिमंस डिसेंट ही है, उतना भी मैं ट्राई करने को आपको नहीं कहूँगा, ठीक है। तो मैं अभी जेटली को ले रहा हूँ, तहुहू को ले रहा हूँ और एस म्यूसन को ले रहा हूँ। एक और प्लेयर है मनिका मनिका सिंह, जो कि कुछ रन्स करना जानती है, साथ में विकेटें भी लेती है, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल बन सकती है गाइस, आप इनको चाहें तो अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग में डाउटी को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, और साथ में सिमंस को कुछ ही टीम में ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। तो गाइस ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर सीवीसी की मैं बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है वो है फ्रैंकी मैके, ले कास्परेक, ठीक है, जैसिंटा सैवेज, ये तीन प्लेयर और चौथी केट एंडरसन, ये चार प्लेयर आपके लिए सबसे बेस्ट गाइस सीवीसी के ऑप्शन है। आप इन चार में से अपना सीवीसी कर सकते हैं। मुझसे पूछेंगे, मेरी कैप्टनसी मैके के साथ है, वाइस कैप्टनसी कास्परे के साथ। आपको चेंज करना हो आप चेंज कर सकते हैं गाइस अपने हिसाब से सीवीसी। आपके पास एंडरसन अच्छी है और साथ में गाइस मैंने बताया सैवेज अच्छी है, ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग टीम में आप यहाँ पर मैकफेडन को भी ट्राई कर सकते हैं एज अ सीवीसी, और ग्रैंड लीग में यहाँ पर आपके लिए जॉर्डी डेन भी ठीक रह सकती है, ठीक है। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो गाइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, फाइनल टीम अपडेट आपको वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। साथ में गाइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन 1WIN का भी लिंक मिलेगा, तो अगर आप अभी तक 1WIN में नहीं खेल रहे तो एक बार लिंक को गाइस जरूर चेकआउट करिएगा, 1WIN को डाउनलोड करिएगा, साइन अप करिएगा, हमारे Promo Code को यूज करके deposit करिएगा और बेट लगाना गाइस स्टार्ट कर दीजिएगा। अगर मैं शॉर्ट में बता दूं 1WIN के बारे में तो 1WIN मैं पिछले एक सालों से खेल रहा हूँ और ऑलरेडी 25 lakhs plus जीत चुका हूँ जीत चुका हूँ गाइस, ठीक है। और सारा आपको प्रूफ यहाँ पर 1WIN विनिंग का आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर पिंड मैसेज में मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर विश्वास ना हो रहा हो तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो 1WIN बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है, एकदम जेन्युइन है, ट्रस्टेड है, तो आप लोग जरूर एक बार खेल कर देख सकते हैं। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।